Welcome Back, आज हम सिखेंगे SQL Table से Data हम किस तरह से Retrieve करते हैं अर्थार्थ Simple Query किस तरह से Formulate करते हैं तो इसमें देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं Simple Query की, तो Simple Query करने के लिए हम Select Statement का प्रियोग करेंगे तो Select Statement अपने आप में बहुत बड़ा Statement है इसमें आज इसके कुछ पहलू पर हम चर्चा करेंगे तो सबसे पहले देखिए, Select, फिर बाद में Columns Columns के बाद From, From के बाद Tables फिर उसके बाद अगर जरुवत पढ़ती है तो Where फिर उसके बाद अगर जरुवत पढ़ती है तो Order By किसी तरह से Having और Group By दो Closes और है इसके तो जहाँ जहाँ इसकी जरुवत पढ़ेगी हम उसका इस्तेमाल करेंगे तो आज हमारा Focus का Main बिद्दू होगा कुछ Particular Table के हिससे जैसे यह हमारे पास एक Student Table है हम चाहेंगे कि इसके उपर कुछ Query करें जैसे सारा Data हम इसमें डिस्पले करवाएं यानि All Roll Column, Selected Column डिस्पले करवाएं, Selected Rows डिस्पले करवाएं, ठीक है, Selected Rows, Selected Column हम डिस्पले करवाएं तो उसके लिए हम Simple Simple Query हम इसमें डिस्पले करते हैं, तो सबसे तो आपको दिखाते हैं कि MySQL किस तरह से Function करता है, Student Table के उपर तो यह देखी, यह थोड़ा Simple सा है मारा Simple Query, Selecting All Columns, सबसे पहले All Columns को Select करना, फिर Selecting Rows, फिर All Columns and Rows, देखिए, One by One करके दिखाते हैं तो अगर हमारे पास Table का Complete Data देखना है, तो Select Star, इसका मतलब All Rows and All Columns from Student, यह अपन लिखेंगे और लिखके Enter की प्रेस करेंगे, यह Student Table का पूरा डेटा हमारे पास आजाएगा, अब जैसे मालो हम चाहते हैं कि Student का Name और उसकी Aggregate यह दो कॉलम डिस्पले हो, तो यहाँ पर हम करेंगे Select Name, A-W-G-R-E-G-A-T Aggregate from Student, तो यह देखिए, तो इसमें दो कॉलम हमने Select कियें, Name और Aggregate, तो यह देखिए, पूरी टेबल में से केवल यह दो कॉलम हमारे पास हैं हैं एक नेम और दूसरा एग्रिगेट इसी तरीके से अगर मालो हम student का name और sex डिस्पले करें तो simple सा है select name comma sex from student ये लीजिए आप ये enter की प्रेस कीजिए केवल name और sex ही हमारे पास display हुआ और कुछ भी display नहीं हुआ इसी तरीके से हम जिस तरह से selected columns हमने display करवाए हैं उसी तरह से selected rows भी display करवा सकते हैं उसके लिए हमें particular condition देनी पड़ेगी जैसे मालो हम उन students का data display कराना चाहते हैं जिनकी age 15 है तो देखिए select इसमें column हम सभी display करवाए दिखाएंगे select star from student enter where age is equal to 15 तो इसमें केवल वही display एक बार करवाते हैं select star from student अब जैसे मालो हम केवल उन्हीं candidate का data display करवाना चाहते हैं जिसका जो sex है वो female है तो चलिए select star from student where sex is equal to अब इसमें ध्यान रखिए कि यह हमारा character type है तो character type के अंदर अगर हम कोई यूज करते हैं column तो वो single quotation में enclose होता है उसका query का ठीक है अगर इसी तरह से अगर नाम भी होता तो name को भी हम single quotation के अंदर करते हैं यह देखें इसके अंदर female six student है six rows है इसी तरह से जैसे मालो हम केवल मीता का data देखना चाहते हैं तो select star from student where name is equal to mita तो मीता हमने single quotation में enclose किया यह देखें मीता का complete data दिखा दिया इसी तरह से मालो हम three hundred से कम जिसनके aggregate हैं उनका data देखना चाहते हैं तो देखें select star from student where aggregate less than three hundred three hundred से कम जितनके भी हैं उन सब का data display करें तो इसमें दो student है एक अली दूसरा मिता जिनके three hundred से कम हैं अब इसमें हमने देखा कि row complete हमने display करवाई हैं ठीक हैं लेकिन selected हैं लेकिन इसमें सभी columns हमने display करवाई हैं simple इसमें selected columns अगर display करवाना चाहते हैं जैसे अभी यह उपर वाली query है इसके अंदर name और aggregate ही अगर अगर अपन display करवाना चाहते हैं या केवल नाम display करवाना चाहते हैं तो देखे select name from student where aggregate is equal to या aggregate less than three hundred यह लिखे थी query हमने इसमें केवल इन दोनों का नाम display कर रहा है अभी इसी query का अपन name और aggregate ही display करवाना चाहें या name और as display करवाना चाहें तो वो भी कर सकते हैं उसमें column हमें select करने पढ़ेंगे select name is, aggregate where aggregate less than three hundred कोई spell में स्ट्रिक हो गया इसमें a double g r e g a t e देखें दुबारा select name comma अच्छा from नहीं लिखा name age aggregate from student where aggregate less than three hundred यह इस तरह से अपन देख सकते हैं तो query type करते समय आपने बड़ा ध्यान रखना है कि थोड़ी सी भी एक mistake होगी तो पूरी की पूरी query हमें दुबारा type करनी होगी तो उमीद है आप लोगों को यह simple query समझाई होगी जैसी तरह से हम बाके की query भी one by one करते रहेंगे धन्यवाद